हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे the Man in the Black, जिसे लिखा था Oliver Goldsmith ने। Man in the Black कहने का मतलब है गोल्डस्मिथ का दोस्तों कि ये जो आदमी है, मैं जो इस आदमी के बारे में आज बात करना चाहता हूँ, वो बहुत ही दयावान है, बहुत ही दान दक्षिणा करने वाला आदमी है, इसे दूसरों का दर्द नहीं सहा जाता, पर वह आदमी अपने आप को छुपाना चाहता है, इसलिए मैं उसे अ ब्लैक मैन कहूँगा, the Man in Black. ये हो गया दोस्तों ऐसे का इंट्रोडक्शन। इसे अच्छे से समझने के लिए हमें पहले Oliver Goldsmith के बारे में जानना चाहिए। Oliver Goldsmith का जन्म हुआ दोस्तों 10 नवंबर 1728 आयरलैंड में और इनकी मृत्यु हो गई 4 अप्रैल 1774 यूके लंदन में। इन्होंने अपनी पढ़ाई द यूनिवर्सिटी ऑफ एडिनबर्ग से की। यह प्ले राइटर, पोएट, बुक्सर, एलोप्रेसी असिस्टेंट रहे। इन्होंने बहुत सारे एसेज लिखे, बहुत सारे प्लेज लिखे, जिसमें से आज हम एक एसे को पढ़ेंगे, the Man in Black. Oliver का स्टोरी यह है दोस्तों, इसमें उन्होंने सबसे पहले बताया है कि मैं नहीं जानता कि वह आदमी कौन था, उसका नाम क्या था, पर मैं इतना कह सकता हूँ कि वो वन ऑफ the man था जिसे मैं जान सकता था और जिसे मुझे जानकर बहुत खुशी हुई। वो इतना दयालु था कि किसी को भी कभी भी कुछ भी मदद पड़ती तो वो देता, पर वो अपने इस बिहेवियर से बहुत ही शर्मिंदा था कि वह किसी का दर्द देख नहीं सकता और लोग उसे ठग कर ना चले जाएं, इसलिए वह इस चीज़ों को छुपाना चाहता था। वह कैसा था दोस्तों, सबसे पहले ओलिवर ये कहते हैं, मैं इसे अच्छे से जानने लगा था। मैं जान गया था कि यह जो प्रिटेंड कर रहा है कि मैं मेरे अंदर बेनेवोलेंस की भावना यानी दान दया भावना नहीं है, वह गलत है। वो हमेशा यही कोशिश कर रहा था, वही प्रिटेंड करने की कोशिश कर रहा था कि मैं इस सब से कोई मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मैं एक कठोर इंसान हूँ, मैं दया वगैरह कुछ नहीं करता। पर उसका जो नेचुरल बेनेवलेंस था दोस्तों, उससे लेखक को पता चल जाता ओलिवर को कि यह जो प्रिटेंड करने की कोशिश कर रहा है वो इसके पोकर फेस में साफ दिख रहा है कि यह झूठ है।
और यह बात साबित तब हो जाती है दोस्तों जब वो ओलिवर से कहता है कि जो रिच पीपल्स हैं उन्हें इन पुअर पीपल्स का दर्द क्यों नहीं दिखता। पुअर पीपल्स क्या चाहता है? सिर्फ एक रहने के लिए घर, एक थोड़ा खाना और थोड़े कपड़े, ताकि वह जी सके। पर यह भी वो अमीर आदमी को यह बकवास लगता है। वह यह सोचते हैं कि जो हमारे पास है वो तो फालतू की चीज़ें, ये तो मिल ही जाती है, पर जिन्हें नहीं मिलता वो इनका दर्द समझते हैं। ओलिवर उसके साथ थोड़ा आगे बढ़े ही थे दोस्तों कि अचानक वो जो आदमी है वो एक सामने खड़े भिखारी को सिल्वर का कॉइन दे देता है और यह देखकर ओलिवर काफ़ी ज़्यादा हैरान होते हैं। तब वो आदमी यह दिखाने की कोशिश करता है कि मैं ये जो सिल्वर कॉइन दे रहा हूँ वो यूँ ही दे रहा हूँ, मेरा मन है, मैं इससे कोई दया भावना नहीं दिखा रहा। लोग जो होते हैं दोस्तों वो थोड़ा सा भी दान करके दिखाते हैं, पर वो आदमी नहीं दिखा रहा था, प्रिटेंड नहीं कर रहा था कि मैं वो दान दे रहा हूँ। यह बात ओलिवर को अचंभित कर दी। सोच में पड़ गए कि ये आदमी कितना दया भावना वाला है, पर वो आदमी यह सब चीज़ें नहीं दिखाना चाहता था और वह शर्मिंदा होने लगा कि वो दिखा दे रहा है कि मुझे तकलीफ़ होती है किसी भी गरीब इंसान को देखकर। इसके बाद वो आदमी और ओलिवर वहाँ से गुजर रहे होते हैं कि तभी एक आदमी आता है दोस्तों जिसका पैर जो है वो डैमेज है, यानी वो लंगड़ा है दोस्तों, और वह ओलिवर और वो आदमी के सामने आता है। ऑथर जो होते हैं दोस्तों वो उसे देखकर आगे बढ़ जाते हैं, पर वो आदमी से यह देखा नहीं जाता और वो कहता है कि तुम क्यों नीडी बनने की कोशिश कर रहे हो, तुम क्यों ज़रूरतमंद बनने की कोशिश कर रहे हो, तुम तो अच्छे खासे हो। पर तभी वो आदमी जो लंगड़ा था दोस्तों वो बताता है कि मेरी एक स्लेवियर स्टोरी है, मैं एक फौजी था और मैंने देश की मैंने देश की हिफाजत करते हुए अपने पैरों को गवाया है। मुझे भीख नहीं चाहिए, मुझे किसी की दया भी नहीं चाहिए। पर यह आदमी उसे भी पैसे देने लगता है। वो कहता है कि मैंने आज तक किसी से पैसे नहीं लिए और ना मैं तुमसे लूँगा, मैं तो यहाँ से गुजर रहा था। पर वो आदमी जिद से उसे पैसे दे ही देता है और उसकी भी मदद कर देता है वो। यह सब देखकर ओलिवर के मन में उस आदमी के लिए काफ़ी ज़्यादा इज्जत बढ़ने लगती है दोस्तों, कि तभी वहाँ एक औरत आती है जो कि थोड़ी बूढ़ी होती है और वह एक परफेक्ट एग्जाम्पल है दोस्तों कि उसे कुछ चीज़ की ज़रूरत है और उसे मिलना चाहिए, वो दया, वो भावना उसे दिखानी चाहिए लोगों को उससे देखकर ऐसा लगता था। ओलिवर कहते हैं कि वो आदमी जो था वो उसे कुछ देना चाहता था पर वो उसके पास पैसे ही नहीं थे। पर तभी उसे एक मैच बॉक्स मिलता है जिसमें गोल्डन प्लेटेड और सिल्वर के स्टिक्स थे उसके। वह उस औरत को दे देता है दोस्तों और उस औरत के चेहरे पे खुशी आ जाती है। वह अपने आप को भाग्यशाली मानता है कि उसने उस औरत के चेहरे पे हंसी ला दी। पर वो आदमी कोशिश करता है कि ओलिवर जो है वो यह समझे कि वह किसी की मदद नहीं करता और ये ओलिवर को वो अंतिम में बोलता भी है दोस्तों कि प्लीज़ मुझे कभी ऐसा मत सोचना कि मैं लोगों की मदद करता हूँ, वरना लोग जो असली में नीडी हैं वो मेरे पास नहीं पहुँचेंगे, लालची आदमी मेरे सामने पहुंचकर मुझे लूट लेंगे। ओलिवर को यह बात बहुत अच्छी लगती है दोस्तों, इसलिए वह कहते हैं the Man in Black, वो छुपा रहा। ऐसे यहीं पे ख़त्म होती है दोस्तों। अगर अच्छा लगा तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।